आज वैश्विक स्तर पर लगातार भारत की भूमिका बढ़ रही है, जिसे देखते हुए दुनिया के कई शक्तिशाली देश भारत के साथ अपने संबंध प्रगाढ़ करना चाहते हैं। भारत ने हाल के वर्षों में विकासशील देशों की शक्तिशाली आवाज के रूप में स्वयं को स्थापित किया है। ऐसे में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करना भारत के लिए अत्यंत लाभकारी है। वहीं जी ट्वेंटी में पश्चिमी देश निरंतर प्रयास कर रहे हैं कि भारत जी ट्वेंटी के मंच का प्रयोग करके रूस यूक्रेन युद्ध पर बयानबाजी करे, परंतु भारत का हमेशा से इस युद्ध को लेकर निष्पक्ष मत रहा है। भारत का यही निष्पक्ष मत पश्चिमी देशों को हमेशा से चुभता आया है। वर्तमान समय में भारत विकासशील देशों और ग्लोबल साउथ के लिए मजबूत आवाज बनकर उभरा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टी एफ आई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं योगेश शर्मा आपको बताऊंगा कि कैसे जी ट्वेंटी का नेतृत्व करते हुए पीएम मोदी ने जी ट्वेंटी के मंच को पश्चिमी लॉबी की कुंठा के आखेट से बचाया है। कहा जाता है कि भू राजनीति में कोई किसी का स्थायी मित्र या स्थायी शत्रु नहीं होता। कूटनीति के इस व्यवहारिक और एकमात्र सत्य को ध्यान में रखते हुए भारत दो युद्धरत गुटों के अमिट मतभेदों के बीच से अपने राष्ट्रीय हितों का पीछा कर रहा है। ऐसे समय में जब दुनिया भर के राष्ट्र भारतीय जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर अपनी उम्मीदें लगा रहे हैं, तब ये समझना अनिवार्य है कि भारत अपनी कूटनीति का संचालन कैसे कर रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी की ताजा टिप्पणी से स्पष्ट संकेत मिलता है कि भारत किसी भी राष्ट्र को अपने जी ट्वेंटी अध्यक्षता से समझौता नहीं करने देगा और अपनी अध्यक्षता कार्यकाल में विश्व के हित की बात करेगा। दरअसल दुनिया के सबसे शक्तिशाली बीस देशों के संगठन जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक गुरुवार को राष्ट्र भवन के सांस्कृतिक केंद्र में शुरू हुई। बैठक के आरंभ में विदेश मंत्री एस जयशंकर और अन्य मंत्रियों ने हाल ही में तुर्की और सीरिया में आए भयंकर भूकंप में मारे गए लोगों के प्रति संवेदना प्रकट करते हुए एक मिनट का मौन धारण किया। इसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी के संदेश के साथ बैठक की आधिकारिक शुरुआत हुई। पीएम मोदी ने अपने संदेश में विश्व को ध्रुवों में विभाजित करने वाले बयानों का चयन न करके मूलभूत समस्याओं के विषयों को चुना। अपने संदेश में पीएम मोदी ने कहा कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वैश्विक गवर्नेंस की जो व्यवस्था बनाई गई थी वो असफल हो चुकी है। खास तौर पर पिछले दो वर्षों के दौरान दुनिया में महामारी, आतंकवाद, प्राकृतिक आपदा और युद्ध का जो अनुभव हुआ है उससे भी ये साफ हो रहा है। वैश्विक गवर्नेंस की असफलता का सबसे ज्यादा प्रभाव विकासशील देशों को उठाना पड़ रहा है। पीएम मोदी ने विकासशील देशों पर बढ़ते कर्ज की स्थिति के मुद्दे को भी उठाया। साथ ही उन्होंने खाद्य और ऊर्जा को लेकर बढ़ रही चुनौतियों को भी गिनाया। ये उल्लेखनीय है कि पीएम मोदी विश्व के एकमात्र प्रमुख नेता हैं जो इन देशों के साथ रणनीतिक संबंधों के विकास पथ को बाधित किए बिना बार बार धनी देशों का आह्वान करते हुए उन्हें फटकारते रहे हैं। ये सत्य है कि अमेरिका और अन्य पश्चिमी देश पर्यावरण के खिलाफ अपराध करने और इसे प्रदूषित करने के दोषी हैं। अपने पापों का दोष लेने के बजाय वे विकासशील राष्ट्रों पर इसका ठीकरा फोड़ते आए हैं। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने इस तथ्य को तथाकथित रूप से उजागर किया।
पीएम मोदी ने टिप्पणी की कि विकासशील देश अमीर देशों की वजह से ग्लोबल वार्मिंग से सबसे ज्यादा प्रभावित हैं। पीएम मोदी ने संबोधन के दौरान विश्व को एक सूत्र में बांधने वाली बातें की। प्रधानमंत्री मोदी ने जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक का संबोधन करते हुए भारत पहुंचे जी ट्वेंटी देशों के विदेश मंत्रियों का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि ये बैठक एकता, एक उद्देश्य और कार्रवाई की एकता की आवश्यकताओं को बल देती है। मुझे उम्मीद है कि आज की आपकी बैठक आम और ठोस उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए एक साथ आने की भावना को दर्शाएगी। कुछ देश, खासकर पश्चिमी देश, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता से समझौता करने का प्रयत्न कर रहे हैं। वे इसे केवल रूस की आलोचना और आलोचना करने का एक मंच के रूप में सीमित करना चाहते हैं, जबकि जापान जैसे कुछ राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों को साधने में लगे हैं। उदाहरण के लिए फ्रांस और जर्मनी ने भारत को रूसी आक्रमण के खिलाफ बोलने के लिए उकसाया। इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी ने हाल ही में अपनी भारत यात्रा के दौरान पश्चिमी देशों की चिंताओं को दोहराया था। उन्होंने कहा था कि दुर्भाग्य से यूरोप की समस्याएं विश्व की समस्याएं बन रही हैं। कई देश भारत के बढ़ते वैश्विक दबदबे और वैश्विक स्तर पर वैश्विक दक्षिण और अन्य गैर प्रतिनिधित्व वाले देशों की आवाज बनने से बुरी तरह परेशान हैं। इसके लिए वे आधारहीन रिपोर्ट, अफवाहें और फर्जी खबरें फैलाने सहित भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता को कमजोर करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। कुछ समय पूर्व ही मीडिया हलकों में एक अफवाह फैलाई गई। ये दावा किया गया था कि जापानी विदेश मंत्री जी ट्वेंटी बैठक को छोड़ देंगे और उनके डिप्टी बैठक में भाग लेंगे, लेकिन बाद में जापान के विदेश मंत्री ने व्यक्तिगत रूप से जी ट्वेंटी बैठक में भाग लेकर इन सभी अफवाहों पर विराम लगा दिया। एक कदम और आगे बढ़ते हुए इस वर्ष जी सेवन समूह के अध्यक्ष के रूप में उन्होंने भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के लिए पूरे जी सेवन राष्ट्रों का समर्थन भी किया। उन्होंने कहा कि दो हज़ार तेईस एक महत्वपूर्ण वर्ष है क्योंकि जापान जी सेवन की अध्यक्षता करेगा और भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। उन्होंने विशेष रूप से ग्लोबल साउथ की चिंताओं को दूर करने के लिए भारत के नेतृत्व की भी सराहना की। जापानी विदेश मंत्री ने कहा कि जनवरी में Voice of Global South Summit की मेजबानी सहित भारत के उत्कृष्ट नेतृत्व को देखते हुए भारत के साथ समन्वय अब और भी महत्वपूर्ण है। जापान वैश्विक चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए भारत के साथ मिलकर काम करने के लिए तत्पर है। ऐसे में जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक में पीएम मोदी ने पश्चिमी देशों को स्पष्ट संकेत दिया कि भारत जी ट्वेंटी अध्यक्षता से समझौता नहीं होने देगा। जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक में अपने संबोधन में पीएम मोदी का झुकाव इस बात पर रहा कि समूह के अध्यक्ष के रूप में भारत की प्राथमिकताएं क्या होंगी। उन्होंने स्पष्ट रूप से रेखांकित किया कि वैश्विक भलाई के लिए अन्य मुद्दों के रास्ते में विभाजनकारी मुद्दों को न आने देने पर ध्यान दिया जाना चाहिए।